नमस्कार दोस्तों, Logical Hindu YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कच्चा कलवा साधना के बारे में। कच्चा कलवा साधना एक तांत्रिक साधना है जिसे पूरा करने के अनेकों तरीके हैं। कुछ लोग इसे कलुआ मसान के नाम से भी जानते हैं तो कुछ काला कलवा। इन्हें ये नाम मिलते हैं इनकी प्रकृति के अनुसार। अगर आप अर्बन मिथ में बिलीव करते हैं तो आपने इनसे जुड़े अनेकों किस्से सुने होंगे। छोटे बच्चे जिनकी उम्र आठ साल से नीचे होती है, मौत होने के बाद उन्हें जलाया नहीं जाता है। कुछ ज़रूरी क्रिया पूर्ण न होने की वजह से ये प्रकृति और ब्रह्मा के नज़दीक होते हैं और इनकी शक्तियां चरम पर होती हैं। सिर्फ यही एक वजह है कि खतरनाक होने के बावजूद ये साधना करने वाले तांत्रिक लोगों की कमी नहीं है। सबसे शक्तिशाली वशीकरण, मारण क्रिया और दूसरी तांत्रिक क्रिया में कलवा का आवाहन कर उन्हें कार्य सिद्धि से सिद्ध किया जाता है। हमें पहले जान लेना चाहिए कि कलवा पर कभी विश्वास नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये किसी तरह के बंधन में नहीं बंधते हैं। इसीलिए आपको साधना से पहले ये जान लेना कि कलवा किस तरह का है। तांत्रिक साधनाओं में कलवा की साधना ही है जिसमें साधक को पग पग पर सावधानी रखनी होती है। कलवा साधना का ये मंत्र प्राचीन पुस्तकों के संग्रह में से लिया गया है, इसलिए ये कितना सफल है कह नहीं सकते। इसे यहाँ सिर्फ जानकारी के उद्देश्य से बताया जा रहा है। मंत्र कुछ इस प्रकार है। कलवा कलवा गा गी गूं आही आही को काल कमानी आव आव रह रह विदेशा खींचे आव बातें मोरी अपति आव। किसी नाबालिग बच्चे के शव का कफन ले आएं और उसी शव के मुंह के थूक का कफन पर लेप कर दें। अब अर्धरात्रि के समय किसी सुनसान जगह पर बबूल के पेड़ के नीचे उस कफन को बिछा दें। पेड़ से थोड़ी ही दूर मल त्याग करने जाएं और वापस ऐसे ही बिना साफ किए आ जाएं। कच्चा कलवा साधना के लिए पूरी तरह से अपवित्र होकर कफन पर आसन लगाकर बैठ जाएं और अपने सामने एक पाव कच्चा मांस परोस लें। मांस को सामने रखकर आंखें बंद कर लें और बताए गए मंत्र की 108 जाप पूरे करें। अब सामने पड़े मांस के टुकड़े में से एक छोटा सा हिस्सा निकाल लें और अपनी जीभ के नीचे रखकर मानस जाप में 108 जप पूरे करें।
जब पूरे होने के बाद मांस के टुकड़े को मुंह से बाहर निकाल लें, मस्तिष्क पर लगाकर वहीं उसे छोड़ दें और कफन को लेकर घर लौट जाएं। कलवा की साधना में कुछ बातों का ध्यान रखना अति आवश्यक है। जप के लिए जाते और वापस लौटते समय पीछे मुड़कर ना देखें और ना ही किसी के सवाल या आवाज का जवाब दें। कलवा अपनी लीला शुरू से ही दिखाना शुरू कर देता है, लेकिन सामने नहीं आता है। वो जब सामने आए तभी उसकी बातों का जवाब दें, लेकिन साधना पूर्ण होने के बाद। कच्चा कलवा साधना में साधक को कलवा को मांस और मदिरा का भोग लगाकर वचन में बांध लेना है। हालांकि छोटे बच्चे का कलवा आसानी से वचन में नहीं बांधा जा सकता है, लेकिन बड़े कलवे को आप वचन में बांध सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब जानते हैं कलवा हटाने का मंत्र। कई बार हम ऐसी स्थिति से भी गुजरते हैं कि कलवा कंट्रोल से बाहर हो जाता है और साधक का कहना नहीं मानता है। छोटे बच्चे या फिर औरतें, खासकर गर्भवती औरतें, इसका शिकार ज्यादा होती हैं। ऐसी स्थिति में कलवा को हटाने का मंत्र यहाँ आपको बताया जा रहा है। मंत्र कुछ इस प्रकार है। चकती सोहे वरुण कर, बगहा पर असवार, ये देवा रक्षा करे, कलवा भगे राजदुआर। अगर किसी ने कलवा का प्रयोग कर दिया है तो रोगी के चारों तरफ सरसों के दाने छिड़कते हुए इस मंत्र का जाप करें, कलवा दूर हट जाएगा। आपको एक बात ध्यान में रखनी चाहिए कि कलवा से टकराने वाले साधक को कायर या भीरू कभी नहीं होना चाहिए। दोस्तों, कलवा वीर की साधना का प्रयोग वशीकरण के प्रयोजन में काफी किया जाता आ रहा है। आपसी दुश्मनी के चलते कुछ लोग कलवा का प्रयोग करते हुए घबराते नहीं हैं। ये साधना इतनी तीव्र है कि बड़े-बड़े तांत्रिक भी इसे करने से घबराते हैं। कच्चा कलवा को कंट्रोल करना और वचन में बांधना बेहद दुष्कर कार्य है और जरा सी चूक तांत्रिक की ही जान ले सकती है। इसे सिर्फ जानकारी के तौर पर यहाँ बताया जा रहा है, ना कि साधना करने के तौर पर। तो कृपया विवेक से काम लें और फिर साधना में उतरें। मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।